नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो वीडियो में बात करेंगे हिमाचल में 6 मई की बड़ी खबरों के बारे में, जिसमें आप देखेंगे हिमाचल में एक बार फिर से कोरोना अलर्ट। तो जी हाँ फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि आप यहाँ से सारी न्यूज़ जो है देखें और आधी अधूरी जानकारी लेकर ना जाएं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को करते हैं शुरू और वीडियो को लाइक अभी से कर दें और साथ में चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को नीचे दिए गए इस प्रकार के Subscribe बटन को क्लिक करके Subscribe कर दें ताकि जितनी भी बड़ी हिमाचल से संबंधित न्यूज़ आए वो सभी आपको मिल सके। तो पहली ही न्यूज़ हिमाचल के लिए देखिए चिंताजनक है। तो हिमाचल में दूसरे कोरोना संक्रमित की मौत, मंडी के युवक ने आईजीएमसी में तोड़ा दम। तो जी हाँ फ्रेंड्स, देखिए हिमाचल में जो है कोरोना वायरस से आज दूसरी जो पिछले कल या दूसरी डेथ हो चुकी है। तो हिमाचल में कुछ दिन राहत आने के बाद कोरोना वायरस ने फिर से अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। तो हिमाचल में मंगलवार को दूसरे कोरोना संक्रमित की मौत हो चुकी है। तो व्यक्ति की बात करें तो ये मंडी जिला का रहने वाला युवक था जिसकी 21 वर्ष आयु थी और साथ में इसने जो है शिमला के आईजीएमसी हॉस्पिटल में दम तोड़ दिया है। तो इसके बाद अब देखिए क्या है, यहाँ से इसके परिवार जो है उसको यहाँ से क्वारंटीन कर दिया गया है और उनकी सैंपलिंग भी यहाँ से शुरू कर दी गई है। तो इस प्रकार से हिमाचल में दूसरा जो व्यक्ति जिसकी मौत हुई है कोरोना से वो है यहाँ से मंडी ज़िले से। तो उसके बाद देखिए कोरोना वायरस युवती के बाद पंजाब गया एक और कामगार निकला पॉजिटिव। तो जी हाँ फ्रेंड्स, बड़ी यहाँ से न्यूज़ आ रही है इस समय की कि कोरोना मुक्ति की दहलीज पर बैठे हिमाचल के लिए अभी राहत मिलती नहीं दिख रही है। बद्दी के एक उद्योग में काम करने वाली युवती अपने घर पंजाब लौटते ही संक्रमित पाई गई। वहीं अब एक और बद्दी से ही पंजाब अपने घर लौटा जो व्यक्ति है वो फिर से कोरोना पॉजिटिव निकला है। तो जी हाँ फ्रेंड्स, बद्दी में जिस हाउसिंग बोर्ड में वह किराए के घर में रहता था उसे यहाँ से सील कर दिया गया है, जबकि उसके संपर्क में आने वाले लोगों की तलाश की जा रही है। तो तो देखिए उसके संपर्क में जितने भी लोग आए हैं उन्हें यहाँ से तलाशा जाएगा, उनकी सैंपलिंग की जाएगी, क्योंकि यहाँ पे अगर देखिए जितने व्यक्ति उसके संपर्क में आएंगे वो सभी क्वारंटीन कर दिए जाएंगे। तो एक और चिंता की, बड़ी चिंता की बात हिमाचल के लिए यहाँ से आई है। तो आगे देखिए यहाँ से अगर बात करेंगे तो उस कामगार व्यक्ति हालांकि लॉकडाउन के समय से ही अपने घर में रह रहा था, इसलिए यह पता नहीं चला है कि वो पंजाब में कोरोना संक्रमित हुआ या फिर कहीं और। तो अब देखिए पूरी एहतियात बरते जा रहे हैं प्रशासन द्वारा। तो जो किराए का मकान है उसको सील कर दिया गया है, उसका यात्रा इतिहास पता किया जा रहा है कि कहाँ वो यात्रा करके आया है, कि उसका जो है यहाँ से देखा जा रहा है कि वो कहाँ पॉजिटिव पाया गया है। तो इसकी पूरी जानकारी जुटाई जा रही है। तो बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। तो नालागढ़ और बद्दी के 50 सैंपल यहाँ से लिए गए। तो जी हाँ फ्रेंड्स, बात करेंगे यहाँ से कि बहुत बड़ी जो कंपनियाँ हैं, यहाँ पे जो बद्दी में कंपनियाँ हैं, कुछ फैक्ट्री है, औद्योगिक क्षेत्र, उनमें काम करने वाले जो युवती थी जो पॉजिटिव पाई गई है, उसकी टीम के संपर्क में आने वाले 50 लोगों के यहाँ से सैंपल लिए गए हैं। तो अभी जो है बात करेंगे वो जिस छात्रावास में रह रही थी वहाँ पर भी यहाँ से सैंपलिंग शुरू कर दी गई है। लॉकडाउन शुरू होने के साथ ही जो ये है यहाँ पर 20 अन्य युवतियाँ और महिलाएँ रहती हैं। जांच में पाया गया है कि यह युवती सीएचसी बद्दी में उपचार कराने आई थी, जांच जहाँ से इसे चंडीगढ़ रेफर किया गया था और सेक्टर 32 चंडीगढ़ में इसका उपचार कराया जा रहा था। तो अभी जो है यहाँ से 20 लोगों के सैंपल अलग से लिए गए हैं और जो 16 अप्रैल को नालागढ़ में लोग आए थे उनके भी यहाँ से सैंपलिंग की जाएगी। तो इस प्रकार से नालागढ़ और बद्दी के यहाँ से 50 ऐसे लोग हैं जिनके सैंपलिंग की गई है जो उस महिला और युवती के संपर्क में आए थे। तो आगे देखिए, हिमाचल में बारहवीं कक्षा की परीक्षा लॉकडाउन हटने के बाद तो शिक्षा मंत्री हिमाचल के सुरेश भारद्वाज ने जानकारी दी है। तो हिमाचल स्कूल शिक्षा बोर्ड बारहवीं कक्षा की भूगोल और कंप्यूटर साइंस की परीक्षा लॉकडाउन हटने के बाद लेगा। तो इसकी जानकारी हिमाचल के शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज ने यहाँ से दी है। तो परीक्षा करीब साढ़े तेरह हज़ार से ज़्यादा विद्यार्थी यहाँ से देंगे। तो आगे बढ़ते हैं न्यूज़ की तरफ। तो उसके बाद यहाँ से जो न्यूज़ है, देखिए हिमाचल को आठ सौ उनसठ करोड़ का शिक्षा बजट मंजूर और अठतीस सौ नए शिक्षा पदों पर होगी भर्ती। तो अठतीस सौ नए शिक्षकों की होगी भर्ती, जानकारी स्वयं हिमाचल के शिक्षा मंत्री सुरेश भारद्वाज ने दी है। तो भर्तियों की बात करेंगे तो पहले तो ही बैठक में प्री प्राइमरी कक्षाएं शुरू करने के लिए 100 नए स्कूल खोलने की मंजूरी दी गई है और वर्तमान में बात करेंगे तो 3740 यहाँ से जो है प्री प्राइमरी कक्षाएं चल रही हैं। तो आगे देखिए, ये जो अठतीस सौ नए शिक्षकों की भर्ती होने वाली है, ये 218 वरिष्ठ माध्यमिक स्कूलों में आईटी लैब खोलने को मंजूरी मिली है। और साथ में देखिए, ये जो है पहली बार केंद्र केंद्र ने पहली बार नर्सरी और केजी कक्षाओं को बढ़ाने के लिए करीब अठतीस सौ नए शिक्षकों की भर्ती यहाँ से कराने का फैसला लिया है। और नवीं से बारहवीं कक्षा के लिए 50 और स्कूलों में वोकेशनल शिक्षा खोलने की यहाँ से मंजूरी मिली है। तो इस प्रकार से ये जो बजट में मंजूरी मिली है कुछ भर्तियों की और वोकेशनल कोर्स शुरू करने की और प्री प्राइमरी स्कूल खोलने की। तो आगे देखिए, इस दिन से होगी हिमाचल की कैबिनेट बैठक। तो जी हाँ फ्रेंड्स, आठ मई को जो है कैबिनेट बैठक होगी। इसमें जो है अब काफ़ी बड़े फैसले लिए जाने हैं सरकार द्वारा, क्योंकि आप सभी को पता है कि कोरोना ने एक बार फिर से दस्तक दी है। तो छूट से संबंधित कुछ यहाँ से फैसले सरकार दोबारा उस पर समीक्षा करेगी और उसके बाद ही यहाँ से कुछ फैसले आएंगे। और टूरिज़्म और इनको फिर से चलाने के लिए सरकार यहाँ से कुछ बड़े फैसले लेने वाली है। तो ये मीटिंग होगी आठ मई को।
तो आगे देखिए, यहाँ से है कोरोना का मामला सामने आने के बाद जोगिंदर नगर की 20 पंचायतें सील, कर्फ्यू में नहीं मिलेगी ढील। तो मंडी जिला के जो है जोगिंदर नगर में एक कोरोना मामला आने के बाद अब 20 पंचायतें वहाँ की सील कर दी गई हैं। तो 30 जून तक सेल्फ डिक्लेरेशन नहीं दी तो रुकेगा बेरोजगारी भत्ता। तो ये चंबा के लिए बात है। अगर चंबा में जो है पचपन सौ युवा ऐसे हैं जिनको बेरोजगारी भत्ता मिलता है तो प्रशासन ने यहाँ से आदेश जारी किया है, अगर वह 30 जून तक सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट नहीं देते हैं तो उनका जो भत्ता है यहाँ से वो रोक दिया जाएगा। तो आगे देखिए, हिमाचल में कोरोना पॉजिटिव के साथ दिल्ली से आए दो युवक क्वारंटीन, 27 लोगों को निगरानी में रखा। तो जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ से जो कोरोना मामला आया है मंडी जिला में, उसके संपर्क में जो दो युवक आए थे, साथ में आए थे दिल्ली से, उन्हें भी यहाँ से क्वारंटीन कर दिया गया है। तो आप देखिए, 43 दिन बाद खुले बाजार, पहले ही दिन बिकी तीन करोड़ की शराब। तो जी हाँ फ्रेंड्स, हिमाचल में देखिए काफ़ी लंबे समय के बाद तकरीबन यहाँ से 43 दिनों बाद बाजार और ठेके खुले हैं। तो पहले ही दिन जो है तीन करोड़ की शराब यहाँ से बिक्री हुई हो। तो आप यहाँ से तस्वीर भी देख सकते हैं, लोग किस प्रकार से यहाँ से शराब लेते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का जो है पालन कर रहे हैं। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स ये थी आज की कुछ बड़ी खबरें। आई होप आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और धन्यवाद फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखने के लिए।